दोस्तों, पीपल को आयुर्वेद में एक कमाल की औषधि बताई गई है, जो कई सारी स्वास्थ्य संबंधित समस्याओं के उपचार के लिए प्रयोग की जाती है। और आप में से बहुत सारे लोगों ने कभी न कभी पीपल के फल या उसके छिलका का किसी न किसी रूप में उपयोग ज़रूर किया होगा और उससे होने वाले स्वास्थ्य लाभ को आपने महसूस किया होगा। ऐसे में आज हम आपको पीपल के पत्तियों को पानी में उबालकर उस पानी से होने वाले कुछ ऐसे अद्भुत लाभ के बारे में बताएँगे, जिसे आप लोग शायद ही जानते होंगे। साथ ही ये भी बताएँगे कि इसे कैसे उबालना है और इसका कब और कैसे इस्तेमाल करना है, ये जानना बहुत ज़रूरी है। बहुत ही इंफॉर्मेटिव Video होने वाली है, जानने के लिए Video के साथ अंत तक बने रहें। Video पसंद आती है तो कृपया Video को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करते रहें। आइए दोस्तों, आगे हम लोग बात करते हैं। तो अगर हम इसके फ़ायदे की बात करें तो सबसे पहला जो फ़ायदा है, यह आपके बॉडी को डिटॉक्स करने का काम करता है। बॉडी को डिटॉक्स करने में पीपल के पत्ते बहुत ही लाभकारी साबित हो सकता है। पीपल के पत्तों को पानी में उबाल कर पीने से बॉडी डिटॉक्स होती है। यह शरीर में मौजूद विषाक्त पदार्थों को आसानी से बाहर निकालने में मदद करता है। साथ ही यह रक्त को शुद्ध कर उसे शरीर के सभी अंगों तक पहुँचाने का काम करता है, जिससे आपकी पूरी शरीर शुद्ध रहती है। आपकी स्किन की जितनी सारी प्रॉब्लम होती है वो भी दूर होंगी और आपका शरीर स्वस्थ बनेगा। उसके बाद दूसरे नंबर पर है डायबिटीज़ के लिए। डायबिटीज़ के रोगियों के लिए भी पीपल के पत्ते बहुत ही लाभकारी साबित हो सकते हैं। यह आपके शरीर में बढ़ते ब्लड शुगर को कंट्रोल करने का काम करता है। ऐसे में अगर आप भी काफ़ी समय से ब्लड शुगर की समस्या से परेशान हैं तो पीपल के पत्ते को उबालकर उसके पानी को पीने से आपको बहुत ही अच्छा लाभ देखने को मिलेगा। उसके बाद अगला जो फ़ायदा है वो लीवर के लिए। बाहर की तली भुनी चीज़ों का सेवन करने से या अन्य किसी वजह से अगर आपका लीवर खराब हो रहा है तो ऐसे में पीपल के पत्तियों का इस्तेमाल करने से आप आसानी से इस समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। एक वैज्ञानिक अध्ययन के अनुसार पीपल में हेपोप्रोटेक्टिव क्रिया पाई जाती है, जो लीवर को डैमेज होने से बचाने का काम करती है। वहीं एक अन्य वैज्ञानिक रिपोर्ट में भी बताया गया है कि पीपल के पत्ते को उबालकर इसके पानी का सेवन करने से लीवर को खराब होने से बचाया जा सकता है। उसके बाद अगला जो फ़ायदा है वो है फेफड़ों के लिए। अधिक धूम्रपान करने से या कल कारखानों या फिर वाहनों से निकलने वाले धुआँ की वजह से अगर आपके फेफड़ों को समस्या हो गई है, जिससे आपको सांस लेने में काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है तो ऐसे में इस समस्या से निजात पाने के लिए पीपल के पत्तों का अर्क आपके लिए बहुत ही अच्छा लाभकारी साबित हो सकता है। इससे आपको बहुत अच्छा फ़ायदा देखने को मिलेगा। उसके बाद अगला जो है फ़ायदा वो है पाचन के लिए। पाचन को दुरुस्त करने के लिए आयुर्वेद में पीपल के पत्ते को बहुत ही लाभकारी बताया गया है। यह आपके पेट संबंधित समस्याएँ जैसे अपच, कब्ज, गैस, ब्लोटिंग, दस्त आदि से छुटकारा दिलाने में काफ़ी मदद करता है। ऐसे में अगर आप पाचन संबंधित समस्याओं से बचे रहना चाहते हैं तो आप नियमित रूप से पीपल के पत्ते को उबालकर इसके पानी का सेवन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद हो सकता है। उसके बाद अगला है पेट दर्द के लिए। कई बार उल्टी सीधी चीज़ों का सेवन कर लेने से आप लोगों ने कभी न कभी पेट में दर्द महसूस किया होगा, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि यह समस्या आपको फिर दोबारा ना हो तो इसके लिए आप peepal ke patte को पानी में उबालकर आप उसके पानी का सेवन कर सकते हैं, क्योंकि peepal ke patte में एंटी इन्फ्लामेटरी और एनाल्जेसिक गुण पाए जाते हैं जो आपके पेट के दर्द को दूर करने का काम करते हैं। अब हम समझते हैं कि आखिर में इसका इस्तेमाल किस तरीके से करना है। तो उसके लिए आप एक पतीले में 250 ml पानी लें और उसमें 2 से 3 पीपल के पत्ते डालकर उसे उबालें और इसे तब तक उबालें जब तक कि यह आधा ना हो जाए। जब यह आधा हो जाए तो इसे एक कप में छान लें और इसे ठंडा होने के लिए रख दें। जब यह हल्का गुनगुना रहे उसी समय एक चम्मच शहद डालकर सुबह खाली पेट इसका सेवन करें। लेकिन अगर आप डायबिटीज के मरीज हैं तो आप शहद ना डालें और उसी तरह सुबह खाली पेट आप इसका सेवन करें। इससे आपको इन सभी समस्याओं में बहुत ही अच्छा लाभ देखने को मिलेगा। साथ ही प्रेग्नेंट महिलाओं को और स्तनपान करा रही महिलाओं को इसके सेवन से बचना चाहिए। तो दोस्तों ये थे peepal ke patte का प्रयोग। आपको कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं। इसी प्रकार की तमाम वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस टाइप के तमाम वीडियोस मैं लेकर के आता रहता हूं। मैं मिलता हूं अगले किसी और रोचक जानकारी के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।